Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की, उन प्रश्नों की बात करेंगे जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, यदि चार गुने दो गुने छः बराबर सोलह सौ छब्बीस तथा तीन गुने सात गुने चार बराबर नौ सौ चौहत्तर हो तो पाँच गुने छः गुने आठ बराबर कितना होगा? इन प्रश्नों के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि ये प्रश्न कितने ज़्यादा परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, इनके बारे में आपको अच्छे से मालूम होगा। तो देखिए, जो रिलेशन आप यहाँ बनाएंगे वही रिलेशन आपको यहाँ पर बनाना होगा और उसी रिलेशन से ये वाली संख्या फाइंड होगी। ठीक है, तो चार और दो और छः से क्या आपको सोलह सौ छब्बीस मिल सकता है? मल्टीप्लाई में संख्या दे रखी है, क्या इनका मल्टीप्लाई करने से इतनी बड़ी संख्या आपको मिलेगी? बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। लेकिन फिर भी कोई ना कोई लॉजिक होगा जिससे कि आप इन संख्याओं से ये संख्या बना सकते हैं। देखिए कैसे बना सकते हैं, संख्याओं का थोड़ा ध्यान से देखिए, संख्याओं को आप ध्यान से देखेंगे आपको आपका आंसर मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या है, चार है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर छः। ये जो पहली संख्या है चार, मैं इसको ले लेता हूँ। ठीक है, चार को ले लिया। अब मैं चार का यदि स्क्वायर करूं तो चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह। क्लियर, जो पहली संख्या थी मैंने उसका स्क्वायर कर लिया, सोलह होता है, और यहाँ पर पहली संख्या आपको सोलह ही दे रखी है। ठीक है, बाद वाली संख्या दो है, लास्ट वाली छः है। तो यहाँ पर देखेंगे बाद वाली दो है, लास्ट वाली छः है, तो इसका मतलब इनको एज it is लिखा गया है। भाई देखिए चार का स्क्वायर किया सोलह, उसके बाद में दो और छः है और दो छः यहाँ पर है, इनको एज it is लिख दिया गया है दो और छः को, कोई चेंज नहीं किया इनमें, ना स्क्वायर किया ना कुछ किया। समझ में आई बात? वही हम दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर करेंगे, पहली संख्या का स्क्वायर किया, बाद वाली एज it is लिख दी। यहाँ पर भी वही करेंगे, पहली संख्या का स्क्वायर करेंगे मतलब तीन का स्क्वायर करेंगे कितना होता है नौ, और जो बाद वाली संख्या उनको एज it is लिख देंगे, जैसे कि सात है सात लिख दो, चार है तो चार लिख दो, नौ सौ चौहत्तर हो जाएगा, और आपको यहाँ नौ सौ चौहत्तर ही दे रखा है। तो जो लॉजिक हमने यहाँ पर लगाया वही यहाँ पर लगा दिया, इसी लॉजिक से अब ये आपको पता चल जाएगा। तो पहली संख्या पाँच है तो आप पाँच का स्क्वायर कर दो, पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, और बाद वाली संख्या को एज it is लिख दीजिए, बाद वाली क्या है छः है और आठ है, तो पच्चीस अड़सठ आपका आंसर होगा। पच्चीस अड़सठ बी ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्नों का सही वेन आरेख बताओ। डॉक्टर, रोगी, मनुष्य, इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? डॉक्टर, रोगी, मनुष्य। आपके दिमाग में एक बात आएगी कि कुछ रोगी, कुछ मनुष्य हमारे रोगी होंगे और कुछ मनुष्य हमारे डॉक्टर होंगे, इस तरीके से आपके दिमाग में बात आएगी। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि जो डॉक्टर हैं और जो रोगी हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? मनुष्य के अंतर्गत आते हैं। भाई डॉक्टर कौन होता है? वो भी मनुष्य होता है, रोगी है वो भी मनुष्य है। तो आप क्या बनाएंगे, सबसे पहले तो सर्कल मनुष्य का बना लेंगे, भाई ठीक है, अब मनुष्य के अंदर ही तो आपके डॉक्टर आएंगे, चाहे वो लेडी डॉक्टर हों, चाहे जेंट्स डॉक्टर हों, रोगी चाहे लेडीज़ हों चाहे जेंट्स हों, वो सब मनुष्य के अंदर आ गए। तो ये तो सर्कल हो गया आपका मनुष्य का। और मनुष्य के अंदर ही क्या आएंगे दोस्तों, डॉक्टर आएंगे, और मनुष्य के अंदर ही क्या आएंगे, रोगी आ जाएंगे। तो इस तरीके का सर्कल बनेगा जो कि बी ऑप्शन में दे रखा है। आई दोस्तों बात समझ में, जैसे कि आपको दे दिया जाए, यहाँ पर मैं बात करूं, आपको दे दिया जाए भारत, ठीक है, भारत के बाद आपको दे दिया जाए यहाँ पर दिल्ली, इस तरीके से भारत के बाद आपको दे दिया जाए दिल्ली। अब देखिए भारत दे दिया और दिल्ली दे दिया, तो सबसे पहले तो आपको भारत का सर्कल बनाना पड़ेगा। ये दिल्ली कोई अलग तो है नहीं भाई, भारत के अंदर ही तो दिल्ली है, तो भारत के अंदर ही आपका क्या आ जाएगा, दिल्ली आ जाएगा। अगर दिल्ली के आगे और कोई दे दे, राजस्थान दे दे, गुजरात दे दे, तो वो भी कहाँ आएगा, वो भी तो भारत के अंदर आएगा। और कुछ भी दे दे, हरियाणा दे दे तो वो भी भारत के अंदर रहेगा, उत्तर प्रदेश दे दे वो भी भारत के अंदर रहेगा। तो ये सभी राज्य भारत के अंदर ही तो रहेंगे। उसी तरीके से मनुष्य के अंदर ही रोगी होंगे, डॉक्टर होंगे, वो मनुष्य के अंदर होंगे। उम्मीद करूंगा कि सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा प्रश्न, किसी को कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहाँ पर देखेंगे थ्री इंटू फोर का सिमेट्री है और क्वेश्चन मार्क दे रखा है यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी वो हमको पता करना है। ऐसे प्रश्न मैंने पहले भी आपके लिए बहुत कराए हैं, तो आप रीजनिंग की प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेंगे तो सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों यहाँ पर 16 कैसे आया, यहाँ पर 11 कैसे आया, उसी तरीके से ये संख्या फाइंड हो जाएगी। तो हमको ये संख्या फाइंड करनी है, 16 कैसे आया, तो 16 किन संख्याओं से मिलेगा, 14, 12 और 10 से मिलेगा। तो मैं 14, 12, 10 में ऐसा क्या करूं कि मुझे 16 मिल जाए। देखिए दोस्तों, जो पहली संख्या 14 है और जो तीसरी संख्या 10 है, 14 का और 10 का मैं अगर अंतर कर लूँ, 14 का 10 का मैं अंतर कर लूँ तो 14 में से 10 जाएगा, कितना आएगा, 4 आएगा। अभी बीच वाली संख्या का तो हमने कुछ नहीं किया, पहली संख्या और तीसरी संख्या का अंतर कर लिया, 4 आया। और जो बीच वाली संख्या 12 है इसको जोड़ दीजिए 4 में, तो 12 4 कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा, 16 मिला। वही यहाँ पर कीजिए, पहली संख्या और तीसरी संख्या का अंतर कीजिए, अंतर, तो 9 में से 5 जाएगा, 4 बचेगा, और प्लस कर देंगे उसमें बीच वाली संख्या 7 को, तो 4 में 7 जोड़ देंगे 11। क्लियर। वही यहाँ पर कीजिए, पहली संख्या तीसरी संख्या का अंतर कीजिए, 4 में से 0 घटा देंगे तो 4 ही रहेगा, और प्लस कर देंगे बीच वाली संख्या 2 को, तो 4 में मैं 2 जोड़ूंगा कितना आएगा, 6। सी ऑप्शन बिल्कुल सही। उम्मीद करूंगा सभी की समझ में प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी समस्या, कोई भी डाउट नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एल और एम बहनें हैं, पी एल का पति है, ओ एम का पति है, क्यू एम और ओ का पुत्र है, तो एल और क्यू का क्या संबंध है? बहुत ही अच्छा प्रश्न। सबसे पहले बात कही गई है एल और एम बहनें हैं। ठीक है दोस्तों, तो एल और एम, ये दोनों आपस में कौन है? बहन। ये दोनों आपस में दोस्तों बहन है, एल और एम, ठीक है। पी एल का पति है, एल का दोस्तों पति है कौन? पी। एल का पति, तो यहां मैं पति लिख देता हूं, एल का पति पी हो गया। ओ एम का पति है, एम का पति दोस्तों कौन है दे रखा है यहां पर? ओ, ये एम का पति दे रखा है ओ, ठीक। फिर कह रहा है क्यू और एम, क्यू एम और ओ का पुत्र है। ये जो क्यू है दोस्तों ये एम और ओ का पुत्र है, एम और ओ का, एम और ओ का पुत्र है दोस्तों कौन? क्यू। कौन है इनका पुत्र? दोनों का, दोनों का पुत्र है, ठीक है। ओ और एम का पुत्र हो गया क्यू। अब यहां पर कह रहा है एल और क्यू का क्या संबंध है, इस एल का और इस क्यू का क्या संबंध है, ठीक है। अब समझिए अच्छे तरीके से, एल और एम ये तो दोनों बहनें हो गई, ठीक है। अब ये क्यू की माँ है और ये क्यू का पिता है। एम कौन है दोस्तों? क्यू की माँ, और माँ की बहन कौन लगेगी? मौसी लगेगी। ये बात आपकी क्लियर है भाई, माँ की बहन कौन लगेगी? मौसी लगेगी। तो पूछ रहा है क्यू का संबंध, पूछ रहा है एल और क्यू का क्या संबंध है, एल और क्यू का। अब देखिए क्यू की माँ एम है और माँ की बहन कौन लगेगी? मौसी। और मौसी का क्यू कौन लगेगा? भांजा लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा, आप कहेंगे बिल्कुल लगेगा। तो क्या रिलेशन हो गया दोस्तों यहाँ पर? भांजे का रिलेशन हो गया, भांजा लगेगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही, क्लियर। एल और क्यू का क्या संबंध है भैया? एल और क्यू का, क्यू की माँ एम और माँ की बहन मौसी लगेगी, तो मौसी का ये भांजा नहीं हो जाएगा क्यू। सभी की समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। यहां पर देखिए आपको एक नंबर एनालॉजी का प्रश्न दिखेगा, ठीक है। इसमें क्या रिलेशन बनना है वो आपको बताना है। बीस दे रखा है, छः दे रखा है, चालीस दे रखा है, यहाँ पर क्या आएगा ये आपको बताना है, ठीक है। चार ऑप्शन में से कोई एक संख्या यहाँ पर आएगी, तो आपको करना क्या है, इसमें एक ऐसा लॉजिक ढूंढना है जिससे कि आपको ये मिसिंग नंबर मिल जाए, यहाँ पर क्या आएगा। समझ में आई बात? देखिए हम इसमें क्या कर सकते हैं, यहाँ पर बीस है, यहाँ पर छः है, बीस का छः से संबंध बनाना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पर क्या करूँ, अगर मैं इसको दो से कटा दूंगा ये दस बार में कटेगा, और इसको भी मैं दो से कटा दूंगा ये तीन बार में कटेगा। इतनी बात दोस्तों समझ में आई, किसी को कोई दिक्कत नहीं। दो से मैंने दोनों को कटा दिया, ये दस बार में कटा, ये तीन बार में। दो से कटाया है दोनों को एक ही संख्या से, तो यहाँ पर भी मैं दोनों को एक ही संख्या से अगर कटाऊंगा तो ये दस बार कटा है, ये तीन बार, तो ये भी दस बार कटना चाहिए और दूसरी वाली तीन बार। भाई पहली वाली संख्या दस बार कटी है, दूसरी तीन बार, तो यहाँ भी ये दस बार कटे और ये तीन बार, ठीक है। तो चार से अगर मैं इसे कटाऊंगा चालीस को, तो चालीस चालीस चार से दस बार में कटेगा।
तो चार से चालीस दस बार में कट गया, तो चार से तीन बार में कौन सी संख्या कटेगी? बारह होती है। चार से मैं बारह को कटाऊंगा तीन बार में, तीन बार में ही तो कटना चाहिए। पहली वाली दस बार में, दूसरी तीन बार में, पहली दस बार में, दूसरी तीन बार में। तो यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी जो चार से पूरी पूरी कट जाएगी तीन बार में? भाई बारह आएगी। बारह कहाँ दे रखा है? डी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों सभी को प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी समस्या, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि इसी प्रकार के प्रश्न आपको देखते हुए को मिलते रहें। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।